आजय तेवगन आर मादवन और जोतिका स्टार फिल्म शैतान का फिर्स्ट लुक किया गया अन्वील। और आजय ने फिल्म के इस पोस्टर को शेर करते हुए रिवील किया कि फिल्म का टीजर कल रिलीस किया जाएगा। इस पोस्टर को आजय ने कैप्शन दिया, आपको बतादें यह thriller film एक family की कहानी होगी जो एक trip पर जाती है जहां उनकी मुलाकात एक stranger से होती है जो उनके बारे में सब जानता है और जब तक इस stranger के बुरे एरादों की family को भनक लगती है तब तक काफी देर हो चुकी होती है इलिय में रिपॉल्स आई थी कि इमरान हाशमी डान ट्री में विलन का रोल प्ले कर सकते हैं और एक बार फिर उन्हें फरहान अख्तर के ऑफिस के बाहर स्पॉट किया गया जहाँ पैप्स ने उन्हें कहा डान ट्री विलन जिस पर इम्रान हाश्मी ने कुछ कहा नहीं और मुस्कुरा कर अंदर चले गए अक्रिस अनन्या पांडे इस वक्त अपने पैरिस ट्रिप को इंजॉय कर रही है जहां वो एक इंटरनाशनल फाशन शो का हिस्सा बनने पहुंची है और यहां से अनन्या ने अपने फैंस के साथ कुछ खास पिक्चर शेयर की हैं जिसमें अनन्या ने अपने आओट्फिट की एक झालग दी जो उन्होंने फैशन वीक में पहनी इसके अलावा अनन्या ने अपनी कैफे, आउटिंग और डिलिशिस फूर्ड्स की कुछ पिक्चर्स भी शेयर की हैं आरियन खान ने कोविट के दोरान युनिवर्सिटी ओफ सदन कैलिफोर्निया से अपने सिनेमेटिक आर्ट्स का कोर्स किया था और अब इस युनिवर्सिटी की दीन ने अपने एक इंटरेक्शन में रिवील किया हाव वस आर्यन अज अस तुडेंट उनका कहना था कि आर्यन से कोविट की वज़े से उनकी one-on-one मुलाकात नहीं हो पाई लेकिन SRK से उनकी इंटरेक्शन जरूर हुई और वो जानते हैं कि बहुत जल्द आर्यन की OTT सीरीज रिलीज होने वाली है कर दो कर दो कि आर्य है झाल झाल